शाहरुख खान की उत्सुकता से प्रतीक्षित Jawan ट्रेलर आज जारी किया गया। और ये तमिल हिटमेकर एटली के साथ अभिनेता के पहले सहयोग का प्रतीक है। पठान की ब्लॉकबस्टर सफलता के बाद शाहरुख एक बार फिर एक एक्शन हीरो अवतार की तलाश में है। यह अवतार इस साल उनकी पिछली फ़िल्म की तुलना में अधिक शानदार और आकर्षक लग रहा है। दो मिनट से अधिक के ट्रेलर की शुरुआत शाहरुख की चिर परिचित आवाज़ के साथ होती है, जहां हमें उनके चरित्र के नैतिक संकट के बारे में पता चलता है। व्यापक शॉट्स अनिरुद्ध रविचंदर के धड़कते थीम संगीत के साथ नाटक को ऊँचा उठाने के साथ उनकी जीवन यात्रा की झलक देते हैं। ये तेज़ी से निरंतर कार्रवाई में तब्दील हो जाता है और शाहरुख का पट्टीदार लुक सामने आता है, जब वह अपने दुश्मनों से मुकाबला करते हैं। नाम तो सुना होगा, जैसे ही उनका नाम स्क्रीन पर सबसे शानदार अंदाज में दिखाई देता है। शाहरुख खान अपनी प्रतिष्ठित पंक्ति कहते हैं। ट्रेलर में नयनतारा का नायक जैसा एंट्री शॉट, विजय सेतुपति का चिंतनशील अवतार और दीपिका पादुकोण का एक सीटी मार क्षण भी शामिल है, जो फ़िल्म में एक विशेष भूमिका निभाती है। हमारे पास सान्या मल्होत्रा और प्रियामणि का पलक झपकते और चूकते चेहरे का खुलासा भी है, जो साजिश को बढ़ाता है। एटली द्वारा लिखित और निर्देशित, जो विजय थेरी 2016 और मेर्सल 2017 के साथ अपने सफल एक्शन ड्रामा के लिए जाने जाते हैं। जवान एक विज्ञापन के दायरे में शाहरुख खान को पहले कभी न देखे गए अवतार में पेश करने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। पॉटबॉयलर बॉलीवुड क्लासिक पर थिरकते गंजे सिर वाले SRK का आखिरी शॉट प्रशंसकों को पागल करने के लिए काफ़ी है। सुपरस्टार कास्ट, दिल दहला देने वाला एक्शन। शाहरुख खान स्क्रीन से ऐसे धमाल मचा रहे हैं जैसा पहले कभी नहीं देखा। प्यार ना करना क्या होता है? जवान 7 सितंबर को सिनेमाघरों में आएगी।